Hello friends, welcome to Radiant Competition Classes. एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो मैं आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करने जा रहा हूँ और ये आजकल बिहार में सरकारी स्कूल की वास्तविक स्थिति के बारे में बता रहा हूँ, किस तरह शिक्षा व्यवस्था ध्वस्त होता नजर आ रहा है। अब देखिएगा, आज के पेपर में छपा है कार्रवाई, दस महीने में सत्ताईस हजार शिक्षकों के वेतन कटे। यानी कि आज चारों तरफ अभी सिर्फ शिक्षकों के वेतन कटने से संबंधित, शिक्षकों के टाइमिंग से संबंधित, फोटो सेल्फी से संबंधित ही वीडियो ही में जो समाचार प्रकाशित किया जा रहा है। बच्चों का पढ़ाई कहाँ जा रहा है इसे किसी को कोई लेना देना नहीं है। सिर्फ टीचरों पर जो है अत्याचार ढाया जा रहा है। तो देखना है इससे शिक्षा व्यवस्था अच्छी होती है या बिगड़ती हुई नजर आती है। आप लोग भी कमेंट बॉक्स में इसका ज़रूर जवाब दीजिएगा। चलिए पढ़ लेते हैं पहले। स्कूलों के निरीक्षण के दौरान बिना पूर्व सूचना के गायब रहने वाले बत्तीस हज़ार आठ सौ अट्ठाईस शिक्षकों के वेतन कटौती की अनुशंसा हुई है। लगभग दस माह सत्ताईस हज़ार दस माह सत्ताईस हज़ार बाईस शिक्षकों का वेतन काटा गया है। वेतन कटौती में सर्वाधिक संख्या तीन हज़ार आठ सौ चौरासी दरभंगा जिले के शिक्षकों की है। दूसरे स्थान पर नालंदा है, जहां के तीन हज़ार शिक्षकों की वेतन कटौती हुई है। हालांकि वेतन कटौती की अनुशंसा सबसे अधिक नालंदा के तीन हज़ार आठ सौ छियासी शिक्षकों के लिए की गई है। सबसे कम शिवहर जिले के संतावन शिक्षकों के वेतन कटे हैं। शिक्षा विभाग को जिला से प्राप्त सोलह मई तक ये आंकड़े हैं। निरीक्षण में गायब मिलने वाले शिक्षकों का एक दिन का वेतन काटा गया है, काटा जाता है। स्कूलों में निरीक्षण करने गए पदाधिकारी इसकी रिपोर्ट जिले को देते हैं। एक जुलाई 2023 से नियमित स्कूलों का निरीक्षण किया जा रहा है। अब ये तो एक वेतन काटने का बहाना है, लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं कि इससे भी ख़राब व्यवस्था अगर आप ब्लॉक में चले जाइएगा और आप किसी जिला स्तरीय ऑफिस में चले जाइएगा तो वहाँ पर देखने को मिलेगा कि वहाँ किसी भी स्थिति में आपका काम आसानी से होने वाला नहीं है और वहाँ पर बहुत सारे दलाल भी काम करते हैं और वही लोग के द्वारा आपका काम हो सकता है। जबकि स्कूलों में ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन पूरा जो व्यवस्था है, अब पाँच पैंतालीस में स्कूल पहुंचना, भूखे पेट बच्चे स्कूल जाते हैं, वहाँ पढ़ाई नहीं हो पाती है। ठीक उसी तरह शिक्षक भी औने पौने में स्कूल जाते हैं, ना तो समय, ना तो जाने का समय ठीक है, ना तो आने का समय ठीक है। तो इस तरह से एक उहापोह की स्थिति बनाई हुई है, जिसकी वजह से शिक्षा व्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ेगा आप लोग भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। तो बस आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।